हेलो, नमस्कार, COVID-19 के इस मुश्किल घड़ी में हम एक प्रत्यक्च पाट साला में जाका अध्यान करने का मौका नहीं बीन पाता है इसलिए ब्रहान मुँबई महानगरपाली का सिक्चन इभाग इनके द्वारा आउनलाइन अध्यापर यहां कारियर सुरू किया जा रहा है तो इसी के चलते बच्चो आपको एक सुनरा आउसा प्राप्त हो रहा है बहले ही हां प्रत्यक्च पाट साला में ना जा सके लेकिन किसी भी बच्चे का सेक्चनिक नुक्सा ना हो इसलिए ब्रहान हुवे महानागर पाले ना आपको प्रतार किया यहां सुनरा मौका तो आईए बच्चो आधम इहां आलाइन स्टडी का आनल दले और आपको इसके अबावा जो हम यहां लेशन लेंगे तो इस लेशन के हमारे यूटूब के चैनल के दोरा आपको इसकी संपूर्ण जानकरी प्राप्ता होंगी तता हाँ आप बीमजी के इस चैनल के दोरा इसकी अधिक से अधिक जानकरी भी प्राप्ता कर सकते हैं और य करते हैं तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ कक्छा पहली में विशय हिंदी और आज के हमारे घटक का नाम है पहला दिन और मैं हूँ बच्चो आपका मार्ग दर्सक यमसी जीयम वर्चुल क्लासरूम दादर से महेंद्र चित्रीव तो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है बच्चो चित्र वाचन देखो समझो और बताओ मैं आपके स्क्रीन पर कुछ चित्र दिखाऊंगा इन चित्रों को आपको ध्यान पूर्वक देखना है देखकर इनको समझना है और इसके बारे में मैं आपसे जो पुछोंगा वहां आपको बताना है और यहां चित्र आपके स्क्रीन पर भी दिखाई देंगे तो देखिए यहाँ पर आपके स्क्रीन पर बच्चो लिखा हुआ दिखाई दे रहा है पहला दिन उसके नीचे है चित्रवाचन देखो समझोर बताओ पहला दिन यहां पर देखो यहां पाट साला का पहला दिन इसका चित्र है पाट साला के पहले दिन हमें कौन-कौन सी चीजे देखनों को मिलती है यहां आपके स्क्रीन पर चित्र के माध्यम से दिखाई दे रहा है अभी शुरुवात में देखो सुस्वा गतम लिखा हुआ दिखाई द रहा है और उसी गेट पर सिक्छक गन बच्चे और उनके पालकों का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हुए दिखाई दे रहे है और वहाँ पर लिखा भी है स्वागत है अर्तात पाट साला के पहले दिन आप सभी बच्चों का पालकों सहीत इस पाट साला में स्वागत है यहाँ पर आप लोग आईए और आपकी अपनी पाट सला में इसका आनन्द लिजिए ऐसा सिक्छकों के माध्यम से दिखाई दे रहा है यहाँ पर देखो पाट सला का चित्र दिखाई दे रहा है इसके अंतरगत एक सिक्छक गुब्बारे लेती हुए बच्चों का स्वागत करते हुए हमें दिखाई दे रहा है फिर देखो इदर साइड में स्वाच्छता ग्रहा डिजिटल का अक्ष स्वाच्छता रखो आदी चीजी भी यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है और साइड में देखो बच्चो पहली कक्छा दिखाई दे रही है और उसके साइड में कतार में चलो ऐसा हमें वहां पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है अर्थात जब बच्चे पाट साला में अंदर प्रविष्ट होते है और वहां अपने कक्छा की ओर आगे बढ़ते है तो उनके लिए यहां सूचना है कि आप लोग इधर उधर इकठा होकर ना आकर कतार में आईए ताकि आपको किसी भी प्रकार की चोट ना लग सके और किसी भी प्रकार का आपको आगात ना पहुचे इसलिए यहां लिखा गया है और इसकुल के सीडियों पर भी पुछ अच्छे सूविचार हमें दिखाई दे रहे हैं तो यहां पर आपके स्क्रीन पर पाट साला का पहला दि का चित्र दिखाई देरा है इसे आपको ध्यान पूर्वग देखना है समझना है और फिर मैं जो आपको पूछूंगा उसके बारे में बताना है तो चलिए बच्चो इन चित्रों के बारे में हम एक एक चित्र का विष्थार पूर्वग अध्यन करेंगे आपके स्क्रीन पर स्वच्छता ग्रह का चित्र दिखाई दे रहा है यहाँ पर स्वच्छता ग्रह का चित्र बना हुआ दिखाई दे रहा है जिसके पीछे में आपको एक पेड़ भी दिखाई दे रहा है और आसपास हरा भरा मौसम भी दिखाई दे रहा है और स्वच्छता ग्रह के सामने एक उम्रदराज व्यक्ती एक छोटी बच्ची के सर पर हात रख कर स्वच्छता ग्रह की ओर इसारा करती हुई हमें दिखाई दे रहे है यहां बता रहे है कि स्वच्छता ग्रह बना हुआ है स्वच्छता ग्रह का उप्योग हमें स्वच्छता पूर्वग ही करना चाहिए सभी खाजगी और सरकारी कार्यालोय में स्वच्छता ग्रह होता ही है पाट साला में भी हम स्वच्छता ग्रह देख सकते है तो जब हम स्वच्छता ग्रह का उप्योग करते हैं बच्चो तब हमें भरपूर पानी वहाँ पर डालना चाहिए ताकि वहाँ पर किसी भी प्रकार की गंदगी ना हो क्यों क्योंकि स्वच्छा परिसर में ही स्वच्छा मन निवास करता है और हम भी निरोगी रहते हैं रोगों से बचने के लिए स्वच्छाता ग्रह का उच्चित उप्योग कर वहां हमें स्वच्छता बनाये रखना चाहिए इसलिए इसका उप्योग आप सावधानी पुर्वक करें उसके बाद में देखो बच्चो आपके स्क्रीन पर डिजिटल कप्च इसका चित्र दिखाई दे रहा है अभी प्रगत सैक्षनिक महाराष्ट के अंतरगत प्रत्यक पाट साला में एक डिजिटल कप्च की सुविधा मुहिया कराई गई है यहाँ पर देखो आपके स्क्रीन पर बहुत सारे कम्प्यूटर्स दिखाई दे रहा है और अभी हाल ही में डिमार्ट जैसे संस्ताओ के तरब से भी उन्नत कम्प्यूटर टीचरों की संगनक सिक्षकों की पाट सालाओं में नियुक्ति की जा रही है अर्थात ही गौवर्मेंट के द्वारा सभी बच्चों को संगनक इसका घ्यान हो सके वहां संगनक हेंडल करने में उसे चलाने में निपुन हो सके इसके लिए विविद्ध माध्यमों का सहारा लिया जा रहा है क्योंकि आधुनिक दुनिया जो है वहाँ तकनिकी की दुनिया है यहाँ पर टेकनिकल चीजों का उपयोग अनिवारियसा हो गया है तो सभी बच्चों को तकनिकी का घ्यान हो सके वहाँ भी कम्प्यूटर हैंडल कर सके इसलिए डिजिटल कक्ष में डिजिटल साधनों के द् बच्चों को डिजीटल बनानी के लिए अथक प्रयास किये जा रहे है और भी पाटव सला में संगनक सिक्षकों की नियोक्ति की जारी है वहाँ समय समय पर बच्चों को संगनक का ग्यान प्रदान करते है साथ ही उनका सराव लेते है उनकी घटक चाचनी भी ली जाती है और एक अलग विशाई भी रखा गया है इसलिए डिजिटल कक्ष का भी हमारे सिक्षा के छेत्र में भी महात्वपुर्णा इस्थान हो गया है उसके बाद में आपके स्क्रीन पर बच्चो स्वच्छता रखो यहां लिखा है और उसके नीचे में चित्र भी दिखाया गया है कि हमें स्वच्छता का पालन किस प्रकार करना चाहिए हमें बगी चाहो सारवजनिक इस्थल हो खाजगी इस्थल हो या हमारे आसपास का वातावरन हो उसे स्वच्छ सुरक्षित रखना चाहिए क्यों क्योंकि स्वच्छ परिसर ही सुन्दर परिसर होता है जहां पर स्वच्छता रहेंगी वहां पर हम निरोगी रहंगे अगर से वहाँ पर स्वच्छता नई होंगी तो कई रोगों का वहाँ पर प्रसार होता हुआ दिखाई देंगा जिससे हम बिमार पड़ेंगे तरह तरह के बिमारिया फैलेंगी और वहाँ पर हमारा मन भी नई लगेंगा इसलिए जहाँ पर गंदगी दिखाई देती है वहाँ पर हमें उसे स्वच्छा करना चाहिए और स्वच्छता का पालन हमेशा करना चाहिए हमारे राष्टपिता महात्मा गांदी जी हमारे बापू इन्होंने स्वच्छ भारत का सपना देखा था लेकिन हाल के दिनों में हमारे देश के प्रधान मंत्री श्रीमान निया नरेंद्र मूदी जी ने इस सपने को साकार करने के लिए अथक प्रयास किये है इन्होंने स्वच्छता मिसन के उपर में जग जग कार्यक्रम किये है और हमारे देश को स्वच्छ बनाने के लिए स्वच्छता में नंबर वन लाने के लिए सभी रोगों से बचाने के लिए महत्वपूर्ण कदम भी उठाये है और हमें स्वच्छता के प्रती हमारे देश म हो सरकारी दवा खाने हो फिर सारवजनिक इस्थल हो उसके बाद में जो गाव में सहरों में चावराय हो इसके लिए स्वच्छता के कर्मचारी स्वच्छता कर्मचारी की न्यूकती भी बड़े पाइमाने पर की गई है और यहां स्वच्छता का कार्यक्राम हमारे प्रधन मंत्री के द्वारा बहुती जोर सोर से चलाय जारा इससे हमें स्वच्छता का क्या महत हुआ है हमें स्वच्छा क्यों रहना चाहिए आसपास के परिसर को स्वच्छा क्यों रखना इसकी जानकरी हमें प्राप्त होती है और आपके चित्र में भी एक लड़का- एक लड़की परिसर को सवच्छ करती हुए वहां पर जो कच्रा गिरा हुआ दिखाई दे रहा है उसको एक कोटली में भरती हुआ दिखाई दे रहे है इसलिए हमें स्वच्छता का पालन करना चाहिए फिर बच्चो पाठ सला में और भी कुछ जीशे जरूरी होती है उनमें से एक है स्कूल ग्राउन, पाठ सला का ग्राउन खेल कूद यहां हमारे जीवन का हिस्सा है खेल कूद यहां मनोरणजन का साधन भी होता है बच्चे खेलों का नाम सुनते ही रोमान्चित से हो उठते है और खेलों से बच्चों के सरीर का भी विकास होता है बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी खेल कूद की आउस्चेकता होती है जिस से कि उनके सरीर का विकास हो सके है खेलकुत के माध्यम से हमारी मासपेशिया मजबूत होती है हमारा सरीर मजबूत होता है हमारे सरीर का व्यायाम होता है और सबसे बड़ी बात कि हमें खेलकुत के माध्यम से हमारे सरीर का व्यायाम तो होता है लेकिन हमारी पाच्चन सक्ती भी बढ़ती है इसमें तिवरत आती है हमें खूब भूख लगती है और जो हम ग्राउन पर उच्छलते कूदते है उससे पसीना निकलता है और हमारे सरीर के जो भी वर्जय पदारत है उस पसीने के माध्यम से बाहर निकल जाते है अब देखो चित्र में दिखाई दे रहा है कि एक बच्चा खूब मज़े से जुला जुलता हुआ दिखाई दे रहा है फिर एक बच्चा हवे में उचलते हुए दिखाई दे रहा है और एक बच्चा फिसलन पट्टी पर से खूब मज़े से फिसलता हुआ दिखाई दे रहा दूसरे चित्र में देखो बच्चो इसकूल का चित्र है और उसके सामने हमें ग्राउंड दिखाई दे रहा है बच्चे खेल कुद का नाम सुनते ही पाट साला में जाने के लिए भी रोमान्चित हो उठते है क्यों क्योंकि खेल कुद यह हमारे जीवन का एक अभिन्ना इसलिए सबी बच्चो ने खेल कुद में भी जम कर पार्टिसिपेट करना चाहिए अभी कई प्रकार की जिला इस्तरिया तालू का इस्तरिया राज्ये इस्तरिया और राष्टिया खेल प्रतियों गिताओं का भी आयोजन किया जा रहा है जिसमें कबड़्डी, क्रिकेट, खोखो, फुटबॉल, इन सारे खेलों का वहाँ पर समावेश होता है इसलिए सबी बच्चो ने पड़ाई के साथ साथ खेलों के उपर में भी ध्यान देना चाहिए फिर देखो बच्चो आपके स्क्रीन पर बगीचा, बगीचे का भी चित्र दिखाई दे रहा है बगीचा यहां नाम सुनते ही हम रोमान चित हो उठते है बच्चे अपने घर के बड़े बुजुर्गों के साथ बगीचे में घुमने जाते है और हमें घुमते हुए दिख करने के लिए और अन्य प्रकार की चजिए देखाई देते है इससे हमारे सरीर का और मन का भी संतूलन ठीक रहता है हमारे सरीर में एक अलग ही उरजा संचित होती है हमारा मन भी प्रपुलित हो उठता है क्यों क्योंकि बगीचे में सब हरे भरे पेड़ पर उधे, फूल, पत्तिया और भी अन्य चीजे दिखाई देती है जैसे खेलों के सभी साधन जूला हो गया फिर हमें व्यायाम करने के लिए और भी अन्य प्रकार की चीजे इसमें हमें दिखाई देती है आपके स्क्रीन पर भी बगीचे का चित्र दिखाया गया है जहां पर बच्चे गमले उठा कर जो फूलों के गमले है उनको उठा कर एक जगह से दूसरे जगह मतलब उनके सुरक्षित जगह ले जाती हुए दिखाई दे रही है एक बच्ची पौधों को पानी देती हुए दिखाई दे रही है एक बच्चा देखो मिट्टी देती हुए दिखाई दे रहा है बगीचा यहां एक मनोरम सा प्रतित हो रहा है और मन भी यहां पर मनोरम हो जाता है इसलिए बगीचे को भी कभी भी हानी नहीं पहुचाना चाहिए पाट साला में भी पाट साला का अपना एक बगीचा होता है जहां पर बच्चे आनंद की अनुभूती लेते हैं आनंद करते हैं और पाट सालाम को हमें कभी भी पाट साला में बगीचे को नुकसान नहीं पहुचाना चाहिए हो सके तो हमें उसमें और भी ज्यादा पौधो कर ओपन करना चाहिए ताकि वहां बगीचा और भी उन्नत दिखे क्यों क्योंकि पौधे लगाना यहां भी हमारी एक जि पिर देखो यहां पर आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कतार में चलो अर्थात हम जब भी चलते हैं यहां तक कि हम जब पाट साला में भी प्रविष्ट होते हैं तो पाट साला में परिपाट के बाद परिपाट के पस साथ जम हम अपनी कच्छा की ओर चलते हैं तब हम एक सीधी कतार में हमेशा चलना चाहिए एक सीधी पंक्ती में चलना चाहिए क्यों क्योंकि कतार में चलने से हमें अनुसासन की भी सिक्षा मिलती है और अनुसासन में रहना यहां हमें अच्छे से आना चाहिए हमारे जीवन में सुरुवात से लेकर के आखरी तक अर्थात अ अनुसासन यहां बहुत जरूरी है अनुसासन के सिक्चा हमें घर से हमारे बड़े बुजुर्गों से पालकों से समाच के कुछ अच्छे वर्गों से भी यहां सिक्चा हमें मिलती है यहाँ पर कतार में चलो इसलिए दिखाई दे रहा है बच्चो क्योंकि अगर हम इदर उदर चितर बितर होकर चलेंगे तो हमें चोट लगने का हमें आगात पहुचने का चांस रहता है और अगर हम एक सीधी लाइन में जाते हैं तो अनुसासन के साथ साथ हम सेप्टी में भी चल रहे हैं हमें किसी भी प्रकार की चोट नहीं लगेंगी हानी नहीं पहुचेंगी इसलिए इसकूल के दिवारों पर भी कतार में चलो और बच्चों के चितर एक सीधी लाइन में हम फिर देखो बच्चो इस चित्र में आपको इसकुल की सीडिया दिखाई दे रही है यहाँ पर इसकुल की सीडियों का चित्र आपको दिखाई दे रहा है इसकुल की सीडिया यहाँ भी हमेशा साप सुत्री रहना चाहिए इसके लिए पाट साला में चतुर्त स्रेनी के कर्मचारियों की भी न्यूकती की जाती है लेकिन केवल उनके न्यूकती से काम नहीं चलता क्योंकि हमारा भी यह करतव्य है कि पाट साला हमारी अपनी है तो पाट सला के सीडियों को हमें कभी भी गंदा नहीं करना चाहिए अगर से हो सके जितना हमसे हो रहा है उतनी उन सीडियों की सफ़ाई रखना चाहिए क्योंकि उन सीडियों पर से चलना हमें ही होता है बच्चो तो यहां पर देखो अभी सिडियों के उपर में कुछ सुवीचार लिखे गए है, उन सुवीचारों को हम अभी पढ़ते हैं, तो सबसे पहला सुवीचार है अनुसासन बनाए रखो, अभी जैसे महा ने पहले ही बताया कि अनुसासन, अनुसासन यह हमारे जीवन का एक अनुसासन में रहने की सिख्चा हमें, हमारे घर में, हमारे पाट साला में सिख्चकों के द्वारा, हमारे अभी भावकों के द्वारा दी ही जाती है, तो अनुसासन हमें हमेशा बनाए रखना चाहिए, इसका पालन करना चाहिए, फिर देखो बच्चों, दूसरे में लिखा है दाए बाए देखकर चलो अर्थात हम जब भी चलते हैं हम रास्ते से चलते हैं तब हमें दाए बाए देखकर चलना चाहिए अर्थात जब हम रास्ते से चलते हैं तो हमें हमारे उचित साइट से ही चलना चाहिए रौंग साइट पर नहीं हमें राइट साइट पर बराबर चलना चाहिए क्योंकि गलत दिसा में चलने से गलत साइट से चलने पर हमें दुरघटना से भी होकर गुजरना पढ़ सकता है इसलिए भी का जाता है बच्चों की दुरघटना से देर भली आप दायबाय देखकर चलो फिर इसके उपर में देखो बच्चों और रिखा गया है सुविचार जल है तो कल है जल है तो कल है जल अर्थात पानी पानी यह हमारा जीवन है आपने यहां तो सुने ही है पानी के बिना हमारा जीवित रहना संभव है क्या नहीं पानी के बिना हम हमारे जीवन की कलपना ही नहीं कर सकते हैं और जल है तो कल है कल अगर पानी नहीं रहेंगा तो हमारा भविषय भी सुरक्षीत नहीं रहेंगा इसलिए अगर हमें हमारे भविषय को बचाने है तो पानी का भी सावधनी पूरोग हमें इस्तेमाल करना चाहिए अभी बड़े-बड़े कारखानों में कमपनियों में बेफिजूल और बहुत जादा प्रचूर मात्रा में पानी की बरबादी हो रही है जल की बरबादी हो रही है इसके साथ ही साथ जो कारखानों से गंदा पानी निकल रहा है वहां नदियों में तालाबों में जाकर मिल रहा है जिससे जल प्रदूसन यह भी समस्या दिन बदिन बढ़ती जा रही है प पानी का इस्तर दिन बद दिन नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है और यहां एक हमारे लिए विकट समस्या बनी हुई है तो हमें पानी का सावधानी पूर्वक उप्योग करना चाहिए यदि हम नल के उपर में जाते हैं और कोई नल चालू दिखाई दे रही है पानी का व्यर्थ में जा रहा है तो हमें उस नल को बंद करना चाहिए यहां भी हमारी एक जिम्मेदारी है हमारी वैक्तिक सामाजिक सारवजनिक जिम्मेदारी है हमें पानी के बारे में भी अपनी जिम्मेदारी समझना है फिर उपर लिखाए बच्चो पड़ो और बड़ो समाज में जो जो वेक्ति आपसे परिचित है उनका भी नाम रोशन करो जिससे समाज का नाम रोशन हो गाव का नाम रोशन हो जिले का नाम रोशन हो राज्य का नाम रोशन हो और अमारे पूरे देश का नाम रोशन हो पाट साला में खूब मेहनत से पढ़ो और आगे बढ़ो यहीं यहां पर इस सुविचार का अर्थ प्रतीत हो रहा है तो आपने देखे बच्चो की स्किल की सिड्यों पर जो सुविचार लिके है उसका भी अर्थ मैने आपको बताया और यह चित्र भी आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है इस चित्र में देखो बच्चो आपको गमले का चित्र दिखाई दे रहा है यहाँ आपके स्क्रीन पर देखो बहुत सारे गमलों के चित्र दिखाई दे रहे है उन गमलों में फूलों के पौधे भी दिखाई दे रहे है यहाँ पर अलग अलग आकार के पौधे आपको इन गमलों में दिखाई दे रहे हैं गमले भी अलग अलग आकार के आपको दिखाई दे रहे हैं इन फुलों के पौधों के कारान गमले भी सुसोबित लग रहे हैं गमलो में हम पानी डालते है जब गमलो के अंदर में पाउधे रहते है तो उन गमलो में पानी जमा रहता है इसलिए पाउधे जब छोटे रहते है तब उन्हें बड़ा करने के लिए और उन्हें लगाने के लिए गमलो का उप्योग किया जाता है इसलिए गमले भी बहुत ज एक लड़का और एक लड़की पीछे में ब्याक टांगे हुए इसकूल बसता टांगे हुए पाट साला की ओर हमें जाते हुए दिखाई दे रहे और उनके चेहरे पर खुसी दिख रही है वहां खुसी से जुमते हुए हातों में हात पकड़े हुए पाट साला की ओर चल रहे है और एक कुरसी पर बैटा हुआ बच्चा पाठ्थे पुस्तक पढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और एक लड़का और एक लड़की देखो पेंसी पर बैटकर हवाई यात्रा करती हुए हमें नजर आ रही है इससे हमें यहां प्रतित हो रहा है बच्चो कि पाठ साला के पहले दिन बच्चे कितने उत्सा से भरपूर रहते हैं और वहां उत्साइद होकर पाट साला की ओर पलायन करते हैं पाट साला की ओर जाते हैं और वहां हमें बहुत ही खुज दिखाई देते हैं उसके बाद में बच्चो इस चितने में देखो आदर्स प्रात्मिक पाट साला का सोरूप कैसा होना चाहिए यहां यहां पर दिखाई गया है अर्थाद ही जो आदर्स प्रात्मिक पाट साला रहती है उस आदर्स प्रात्मिक पाट साला में कौन-कौन सी चीजे होना चाहिए कौन-कौन सी चीजे आफसे खुती है कौन-कौन सी चीजों से वहाँ स्कूल सुसोवित होता है यहाँ सब यहाँ पर दिखाया गया है देखो आपके स्क्रीन पर भी चित्र दिखाया गया है आदर्स प्रात्मिक पार्ट साला का वहाँ पर टीवी और भी डेल सारे रंगवी रंगे सामान, कुर्सिया, उस्तके, इन चीजों का वहाँ पर समावेश हुआ हमें दिखाई दे रहा है यहाँ एक आदर्सता की मिसाल हमारे सामने है अर्थात आदर्स पाट साला होने के लिए जो जो चीजे हमें चाहिए वह सारी चीजे इस चित्र में आपको दिखाई दे रही है फिर यहाँ पर देखो बच्चो सिक्छक पाट साला के पहले दिन बच्चों का स्वागत करते हैं दिखाई दे रहे है वो हमें पीट थप थपा कर हमारे सर पर हाथ रख कर हमारा स्वागत करते दिखाई दे रहे है अर्थात सिक्छगन बच्चो का तहे दिल से स्वागत कर रहे कि आईए बच्चो पाट साला में आपका स्वागत है अभी यहाँ पर देखो बच्चो सुसुआ गतम यहाँ पर सुसुवा गतम का आपको चित्र दिखाई दे रहा है दोनों साइड में गुलाब के फुल और बीच में लिखा है सुसुवा गतम जैसे पाट साला के गेट के उपर जब हम पाट साला में अंदर प्रविष्ठ होने वाले होते है तब वहाँ पर लिखा होता है सुस्वा गतम तब बच्चों का पैरेंट्स का स्वागत करने के लिए यहां लिखा जाता है कभी दोनों साइट में हाथ जोड़ी हुए सुस्वा गतम भी हमें दिखाई देता है सुस्वा गतम बच्चों हमने देखा भी हमारा घठक पहला दिन मैंने पहला दिन इस घठक के चित्र आपके इस्क्रीन पर दिखाया आपने भी उन चित्र देखकर उनके नाम बताओ, आपके स्क्रीन पर बच्चों दो चित्र दिखाए गए हैं, इन चित्रों को देखना है और उनके नाम मुझे आपको बताना है तो बच्चों आज आपने जो लेशन देखा उस लेशन को बार बार देखकर पढ़कर उसे समझने की कोशिस करो क्योंकि एक बार पढ़ने से देखने से कोई भी चीज पूरी तरह से समझ में नहीं आती है इसलिए कोशिस करो कि इसका आप बार बार सराव करें क्योंकि बच्चों कहा जाता है कि करत करत अग्ध्यासते जर्मती होतर सुजान रस्री आवत जात है सिल्बर होतर निसान इसका अत्रिया है बच्चों कि अग्यानी से अग्यानी व्यक्ति भी अगर निरंतर अगर से कोई कारे करने की कोछिस करे किसी भी चीज़ को मन लगा कर पड़े उसे देखे समझने की कोशिस करे तो वहाँ उस चीज़ को अवगर कर सकता है जैसे आपको उद्रन में दिखाया गया है कि अगर से अग्याई से अज्यानी वेक्टी में अगर हर चीज़ को करने केको कोशिस करे तो वहाँ उस चीज़ को प्राप्त कर सकता है तो बच्चो इसी प्रकार आप भी इस लेशन को अउस से पढ़े और बार बार पढ़े और कुछ समस्या आती है तो उसके लिए तो बच्चो हम है इसके आगे की जाग करें आपको हमारे अगले वीडियो में प्रदर्शिक की जाएंगी इसके लिए आप जो नीचे सब्स्क् और अपना नोटिफिकेशन आन रखे ताकि जो आगे के हमारी वीडियो आपको दिखाये जाएगे वहां आपको जल्दी से जल्दी प्राप्त हो सके तो बच्चो आप अपना ध्यान रहे रखे शुरक्षित रखा रहे और हर चीट की सावधनी बनते धन्यवाद